भाइयों और सिर्फ और सिर्फ भाइयों, आप लोगों को लगता है कि मेरा पहचान बहुत ही लो लेवल तक है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरा पहचान इतना ज़्यादा है कि मैंने उसको अपनी गाड़ी के पीछे लिखवा दिया है, पूर्व विधायक के पुत्र की सास के पड़ोसी का बेटा। ये थोड़ा शॉर्टकट में लिखवाया हूँ, वैसे पूरा है, पुत्र की सास के पड़ोसी के बहन के दूर के रिश्तेदार के पड़ोसी का बेटा, लेकिन भौकालबाजी के लिए इतना लिखवा दिया हूँ। तो यही है मेरा पहचान, और अब मुझे कोई हल्के में मत लेना।
स्वागत है आप सभी के सभी लोगों का फिर से हमारे एक ऐसी वीडियो में जहां पर एक टीम ने जीता है पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस हज़ार रुपये नहीं बल्कि पूरे पूरे एक लाख रुपए, जिसमें जीरो देखा जाए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच जीरो रहता है। तो इतना ज़्यादा लंबा चौड़ा प्राइस जीतने के लिए ये लोग क्या क्या स्ट्रेटजी बनाए और अपनी आर्मी के साथ कैसे छेड़छाड़ करके पूरे के पूरे बेस को रगड़ रगड़ कर घसीट घसीट कर मारे हैं, वो सारी चीज़ें आप लोगों को दिखाऊंगा यहाँ पर मैं। और इतना ही नहीं, टूर्नामेंट से रिलेटेड बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें भी बताऊंगा, जैसे कि आप लोगों को कौन सी आर्मी को यूज़ करना चाहिए, अपने बेस को किस तरीके से बिल्ड करना चाहिए और उसी के साथ साथ अपनी आर्मी में क्या-क्या छेड़छाड़ बदलाव लाना चाहिए। ये है टीम भारत, जो कि देखा जाए sky sport 1.0, Stephanie cup season 1, IGL, ICW मुझे नहीं पता क्या है, रिट चैंपियनशिप के विनर स्काई स्पोर्ट 3.0 के 3.0 के चैंपियंस हो चुके हैं, जो कि यहाँ पर स्काई स्पोर्ट 3.0 को विन करने के बाद इन लोगों को मिला है एक लाख रुपए।
पैसा ही पैसा हो गया। मस्त।
तो ये 3.0 का मैच हुआ है। एलियांजा चाइल्ड वे नाम कुछ ज़्यादा सिंपल है, M K M A invisible fusion e sport, hold my beer, dual masters, इन सभी लोगों को रगड़ रगड़ कर घसीट घसीट कर मारा गया और ये मैच जीत लिया गया। तो आप लोगों को सबसे पहला अटैक जो मैं दिखाऊंगा वो कुछ ज़्यादा ही खतरनाक टाइप का है, जिसमें कि 20 सुपर चोर इंसान अर्थात सुपर गोबलिन को यूज़ किया गया है। अब अगर यही 20 सुपर गोबलिन लेजेंड लीग में या फिर फार्मिंग करने के टाइम पर यूज़ किया जाता तो समझ में आता है कि भैया फार्मिंग कर, कर रहा है ये बंदा, लेकिन ये भाई साहब टूर्नामेंट के इतने ज़्यादा प्राइस में यूज़ कर रहे हैं 20 गोबलिन्स को। और इस 20 गोबलिन का काम क्या है, टाउन हॉल को निकालने का। ये देखो होता है अपनी आर्मी के साथ छेड़छाड़ करना। और यही चीज़ हमारे टूर्नामेंट का सबसे फर्स्ट रूल है कि आप लोगों को बेस के अकॉर्डिंग अपनी आर्मी में छेड़छाड़ करना है। अब इतना भी ज़्यादा छेड़छाड़ मत कर देना कि समझ में नहीं आए कि अटैक कहाँ से स्टार्ट करना है, कौन सी चीज़ कहाँ पर रखना है। इतना नहीं, सिर्फ नॉर्मल सा छेड़छाड़ करो और उसके अकॉर्डिंग अटैक करो। तो यहाँ पर रखा गया स्नीकी गोब्लिन और स्नीकी गोब्लिन के साथ रख दिया गया तो टोर्नेडो पोर्नेडो चोर्नेडो जो था वो निकल गया।
और 14 गोबलिन्स को यूज़ करने के बाद टाउन हॉल को निकाल दिया गया। और दो मैक्स लाइटनिंग स्पेल के साथ आप लोग निकाल सकते हो ये जो एयर स्वीपर हवा बहुत ज़्यादा देता रहता है उसको उसको भी निकाल दिया गया। यही चीज़ है हम लोगों का फर्स्ट रूल। और सेकंड रूल आप लोगों को मैं सेकंड अटैक में दिखाऊंगा जो कि है आर्मी से रिलेटेड। तो ये बेस देखा जाए तो अभी ठीक ठाक देखने में लग रहा है, इसमें डिफेंस काफ़ी सारा बचा हुआ है। यहाँ पर पूरी चीज़ें को उतार दी गई, पीछे से लून को उतार दिया गया, बुढ़वा वार्डन जो कि हवा में उड़ता है उसको यूज़ किया गया। और यहाँ पर बीबी की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि टाउन हॉल तो निकल गया पहले ही, इसीलिए यहाँ पर यूज़ किया गया है साथ निभाना साथिया, सबका साथ सबका विकास स्टोन स्लेमर के साथ। अच्छा ये भी बढ़िया है, स्टोन स्लेमर के साथ सबका साथ सबका विकास। अपोनेंट की क्वीन खत्म हो गई, स्कैटर शॉट जिंदा है और जो सीसी ट्रूप है वो भी बाहर निकल आया है। लेकिन ये बेस आसानी से शायद थ्री स्टार हो जाएगा, हो जाएगा ये बेस थ्री स्टार, क्योंकि अभी क्वीन की एबिलिटी बल्टी सब कुछ बची हुई है काफ़ी सारे ट्रुप्स के साथ। ये हो गया थ्री स्टार। अब जो मैं आप लोगों को सेकेंड रूल बताने वाला हूँ वो है आर्मी से रिलेटेड। सबसे पहले आप लोग कोई भी अपनी एक आर्मी को पावरफुल बना लीजिए। तो टाउन हॉल 14 पर यूज़ किया गया है हाइब्रिड की आर्मी, जो कि इस टाइम टाउन हॉल 14 पर हो चुका है बहुत ही गंदा, इसलिए यूज़ नहीं कर रहा है कोई भी बंदा। लेकिन ये कमलजीत भाई साहब एक ऐसे यहाँ पर इंडिया लोकल में प्लेयर हैं जो कि जब टाउन हॉल 13 था तब भी ये हाइब्रिड करते थे, टाउन हॉल 14 आ गया तब भी हाइब्रिड कर रहे हैं। मतलब कुछ भी अपडेट आ जाए अपनी इस आर्मी को छोड़ने वाले में से नहीं है। और यही चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप लोग अपनी कोई भी एक आर्मी, चाहे तो वो ग्राउंड हो चाहे तो वो हो एयर, उसको इतना ज़्यादा पावरफुल कर लीजिए कि उसे कोई भी बेस, कैसा भी बेस रहे, रगड़ रगड़ कर, घसीट घसीट कर, दौड़ा दौड़ा कर थ्री स्टार मार सकें। और अब ये चीज़ मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि इन फ्यूचर, भविष्य में अगर मान लीजिए आप कभी भी टूर्नामेंट खेलते हैं तो आपके टीम के लिए ये मायने नहीं रखेगा कि आपको पांच आर्मी आती है, पांच आर्मी के साथ ये बंदा अटैक करता है। एक ही आर्मी आपको आती रहे और उस आर्मी के साथ आप लोग अपोनेंट के बेस को घसीट करके रगड़ कर थ्री स्टार मार दिए तो वो आपकी टीम के लिए फ़ायदेमंद है। लेकिन अगर आपको मान लीजिए पांच आर्मी आती है, पांचों के पांचों आर्मी यूज़ कर लिए और थ्री स्टार कर नहीं पाए, तो वो चीज़ फ़ायदा नहीं है कोई भी। इसलिए अपनी एक आर्मी के पीछे पड़ो और इतना ज़्यादा पीछे पड़ जाओ कि उससे किसी भी बेस को रगड़ कर मारो। जैसे कि ये भाई साहब हैं, अपनी हाइब्रिड वाली आर्मी को इन्होंने कभी छोड़ा ही नहीं। और अभी शायद अपडेट फपडेट टाइप का भी कुछ आने वाला है जिसमें नए नए ट्रूप्स का लेवल भी आने वाला है। वो सारी चीज़ें तो आप लोगों को पता चल गई होगी, कहीं ना कहीं से जितने भी प्लेयर हैं निकाल लेते हैं कौन सा अपडेट कितना आ रहा है, कितने लेवल तक आ रहा है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताने की ज़रूरत नहीं है। और अभी यहाँ पर बचा हुआ है क्वीन, काली कलूटी रॉयल चैंपियन, बुढ़ौना वार्डन, बहुत सारा इधर उधर माइनर।
ये होता है एक आर्मी के साथ प्रैक्टिस करना। ये है दूसरा पॉइंट जिसको आप लोग कहीं पर नोट कर लीजिए, एग्ज़ाम में आ सकता है I S Y S के एग्ज़ाम में। आते हैं हम सभी लोग अपने थर्ड पॉइंट की तरफ। थर्ड पॉइंट हम लोगों का कुछ ऐसा है कि अपनी आर्मी में बहुत ही ज़्यादा छेड़छाड़ न करना। अब काफ़ी लोग सोच रहे होंगे अभी तो इसने बताया आर्मी के साथ छेड़छाड़ करो, फिर बोल रहा है आर्मी के साथ छेड़छाड़ ना करो, आखिरकार करना क्या है? तो करना कुछ ऐसा है कि अगर आप लोग आर्मी के साथ छेड़छाड़ कर रहे हो और आपको समझ में आ पा रहा है पूरा का पूरा अटैक, तब ठीक है। लेकिन होता क्या है कि कुछ लोग अपनी आर्मी के साथ अगर थोड़ा सा भी चेंज कर देते हैं तो उन लोगों को अटैक के टाइम पर समझ में नहीं आता है कि कौन सी चीज़ को कहाँ पर यूज़ करना था। इसको मैं आप लोगों को एक उदाहरण के रूप में समझाता हूँ। मान लीजिए मुझे किसी ने कॉल पर बताया कि भैया अटैक के टाइम पर तुम चार इनविजिबल स्पेल लेते जाओ, तीन लेते जाओ स्केलेटन स्पेल, दो लेते जाओ बैट स्पेल, और उसी के साथ जो तुमको मन करे उस चीज़ को लेकर चले जाओ। तो उसको लेकर के मैं बढ़िया से गया भाई अटैक करने के लिए। लेकिन इसमें होगा क्या कि अटैक के टाइम पर मैं भूल जाऊंगा कौन सी चीज़ को कहाँ पर यूज़ करना था। तो ऐसे में होता क्या है कि आपका अटैक बहुत ही गंदा चला जाएगा। इसीलिए आप लोग आर्मी में उतना ही छेड़छाड़ करो जितना कि आपको पल्ले पड़ जाए। किसी को देख करके कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। इसने ट्वेंटी गोबलिन यूज़ किया तो मैं भी यही यूज़ करूँगा। अब जैसे मान लो आप क्लाउस को देख लो, वो बंदा अगर नौ बैट स्पेल, नौ इनविजिबल स्पेल या फिर कुछ भी अवार्ड पवार्ड सा चीज़ लेकर के चला जाएगा तो उस बंदे की पूरी की पूरी प्लानिंग रहती है, उतना ज़्यादा माइंड सेट रहता है, उसके अकॉर्डिंग वो पूरा अटैक कर लेगा। लेकिन वही अगर मुझे दे दिया जाए आर्मी तो भाई साहब फिफ्टी परसेंट एक स्टार निकालने में भी हालत ख़राब हो जाएगी। कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि आप लोग आर्मी में उतना छेड़छाड़ करो जितना आपके दिमाग पूरा कंट्रोल कर पाए। इतना ज़्यादा मत चेंज कर दो कि आपके पल्ले ही ना पड़े, सब हवा ऊपर से जाने लगे। अब इसके बाद आते हैं हम लोग अपने लास्ट पॉइंट की तरफ कि टूर्नामेंट खेलना क्यों ज़रूरी है। और अगर हम लोगों को टूर्नामेंट खेलना है तो उसके लिए हम लोग अपना टीम किस प्रकार से बनाएं और टीम को बना करके ऊपर किस तरीके से ला सकते हैं। तो सबसे पहली बात कि टूर्नामेंट खेलना क्यों ज़रूरी है। तो हम लोग कोई भी काम करते हैं उसके पीछे हमारा एक मकसद होता है। जैसे कि अगर हम लोग मैच खेल रहे हैं और उसी मैच में किसी के साथ लग जाता है दस दस रुपये का मैच कि मैच को जीत गए तो दस रुपये मिलेगा, तो उस मैच का जो मज़ा रहता है वो दो गुना हो जाता है। दो गुना नहीं दस गुना हो गया, दस रुपये दस गुना हो गया। उसी तरीके से अगर हम लोग खेल रहे हैं COC तो इसमें भी कुछ मज़ा करने के लिए आइटम रहना चाहिए। ऐसे ही आप लोग खेलते रहोगे, फार्मिंग करते रहोगे, उससे मज़ा नहीं आएगा आप लोगों को। लेकिन यहीं पर अगर आप खेलते हैं टूर्नामेंट तो टूर्नामेंट में रहता क्या है कि भाई अपोनेंट का टीम आएगा, उन लोगों को हम लोगों को हराना है, अपना बेस बिल्कुल ही टॉप लेवल पर रखना है।
बेस में थोड़ा सी एडिटिंग करेंगे, माइंस वाइंस इधर उधर रख देंगे, थोड़ा सा टोर्नेडो पोर्नेडो को घुमा घुमा कर रखेंगे। ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में सेट रहेंगी और आपके ही नहीं, जितने भी आपके टीम के मेंबर रहेंगे, पाँच या छः सात लोगों के दिमाग में ये चीज़ सेट रहेगी और सभी के सभी लोग अपना परफॉर्मेंस बेटर करने की कोशिश करेंगे। अब इससे हुआ क्या कि जो आपके गेम का नॉर्मल सा मज़ा था वो आपका चार पाँच गुना बढ़ गया। बेस एडिटिंग करना है, अटैक के टाइम पर ये चीज़ चेंज करना है, अटैक में यहाँ पर थोड़ी सी प्लानिंग करनी है। आप लोगों का गेम का मज़ा बढ़ गया तो आप लोगों को और भी ज़्यादा मज़ा आएगा गेम खेलने का और आपका नाम जो बनेगा वो तो अलग से ही रहेगा। लेकिन होता क्या है कि भाई साहब बहुत से लोग टूर्नामेंट की टीम नहीं बना पाते हैं, क्योंकि जितना सिंपल ये लगता है टूर्नामेंट के लिए सिर्फ सात मेंबर चाहिए, उसको बना लेंगे, हम लोगों का टीम बन गया, अब हम लोगों की टीम ऊपर आ जाएगी। इतना आसान ये सिर्फ बोलने में है, होता नहीं है इतना आसान, बहुत हार्ड है। तो मान लीजिए आप नहीं बना पाते हैं तो इसके जगह पर आप लोग अगर जो नॉर्मल सा वॉर खेलते हैं उसमें आप लोग अपने क्लैन का जो वॉर विन स्ट्रिक होता है उसको बहुत ही तगड़ा कर लीजिए। जैसे एक बार अगर आप अपने क्लैन का वॉर विन स्ट्रिक टेन तक लेकर के गए हैं, उसके बाद टूट गया, फिर उसके बाद आप लोग ट्राई करो कि इस बार हम लोगों का ट्वेंटी पहुंच जाए, तो फिर ट्वेंटी पर जाकर टूट रहा है, फिर उसके बाद ट्राई करो कि ट्वेंटी फाइव पहुँचे। इसी तरीके से आप लोगों को गेम में मज़ा आएगा और आप लोग पूरा का पूरा गेम का मज़ा ले पाओगे। और अब बात करें हम लोग की टीम क्रिएट कैसे करेंगे, तो वो उसके लिए आज ही सब कुछ नहीं बता दिया जाएगा, आप उसको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। तो चलिए चलता हूँ, बाय बाय, मिलते हैं हम सभी लोग अपने अगले चगले पकड़े तगड़े टाइप के वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोग खेलते रहिए Clash Of Clans, फोड़ते रहिए सभी का बेस। और ये वाले वॉर में तो ये लोग कुछ ज़्यादा ही खतरनाक तरीके से फोड़ दिए हैं, पूरा का पूरा बेस फोड़ फाड़ के ख़त्म। तो चलिए चलता हूँ, bye bye.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Duh.
जब मेरे साथ थी वो, मेरी खास थी वो, मेरी शूटर मेरा नशा मेरी घास थी वो। मनाली मनाली कव्वाली कव्वाली वो दिखती माधुरी।
Give me the loot, never mind, I got the juice. Like I'm a never we shoot.